क्या कुछ हुआ है बीते हफ्ते अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में, किस तरह के क्यूज पर इस हफ्ते रखनी है नजर, सारे डिटेल्स लेकर मेरे सहयोगी दीपांशु जुड़ चुके हैं। दीपांशु मॉर्निंग। जबरदस्त मैच हमने देखा ओवर द वीकेंड, लेकिन क्या वैसे ही धमाकेदार तेजी के संकेत इंटरनेशनल मार्केट से मिल रहे हैं?
एब्सोल्युटली मजा आ गया। हम्म।
हमारे मार्केट्स कैसे आज रिएक्ट करेंगे?
सो, दो अलग कहानियां हैं। अगर आप फ्राइडे का हैंडओवर देखें तो डेफिनेटली बहुत ही मजबूत है। जैसा आपने कहा कमोडिटीज में बड़ा एक्शन था, यूएस में बड़ा एक्शन हमने होते देखा, चार दिन की गिरावट पर ब्रेक लगा।
राइट,
पर उसके सामने आज सुबह के जो संकेत हैं वो उतने अच्छे नहीं आते हुए दिख रहे हैं और उसका एक या दो डर ये है, चीन। चीन में एक आशा बनी हुई थी कि ये जो जीरो कोविड पॉलिसी है या जो इतने स्ट्रिक्ट लॉकडाउन्स हैं, प्रतिबंध है, वो हटाए जा सकते हैं। बट उनके एक सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल का कहना है कि फिलहाल जीरो कोविड पॉलिसी बनी रहेगी। जो भी लॉकडाउन मेजर्स हैं या कोविड रोकने के लिए जो भी इन्होंने अब तक एक्शन लिया है वो बना रहेगा। इसलिए आप देख रहे हैं कि एशिया के बाजार जो अभी खुले हैं वो कमजोर खुले हैं और इसलिए आप देख रहे हैं कि अमेरिकी फ्यूचर्स में, हालांकि फ्राइडे को पॉजिटिव एक्शन था, पर आज सुबह अमेरिकी फ्यूचर्स में आपको नेगेटिव एक्शन बनते हुए दिख रहा है। यही नहीं, Apple ने अपना प्रोडक्शन China में घटाया है क्योंकि इस समय जो कोविड हॉटस्पॉट है China में वो वो प्रोविंस है जहां पर Apple की प्रोडक्शन फैसिलिटी है। इनफैक्ट खबरें तो ये भी आ रही हैं कि कई सारे वर्कर्स फैक्ट्री छोड़ के भाग गए हैं क्योंकि उन्हें डर लग रहा है कि उन्हें फैक्ट्री के अंदर ही लॉकडाउन नहीं कर दिया जाए। तो Apple ने प्रोडक्शन घटाया है और आगे भी प्रोडक्शन की सप्लाई की परेशानी जताई है। तो इसकी वजह से आप देख रहे हैं कि थोड़ा फ्यूचर्स पर मूड बिगड़ा है, बट अदरवाइज जो फ्राइडे का हैंडओवर रहा है वो तो बहुत ही मजबूत रहा है। चार दिन की गिरावट में यूएस पर ब्रेक लगा, चार सौ अंकों का उछाल आपने डाउ पर होते देखा। थोड़ा उतार चढ़ाव वाला सेशन था, इनिशियली बहुत ही बढ़िया शुरुआत हुई, उसके बाद काफी तेजी से बाजार गिरे और फिर उसके बाद काफी तेजी से रिकवरी भी आपने बाजार में आती हुई देखी। तो, अ, उतार चढ़ाव के बीच चार सौ अंकों की बढ़त रही, चार दिन की गिरावट पर ब्रेक लगते हुए आपको दिखा। वहीं आपने देखा कि SP500 और NASDAQ दोनों सवा परसेंट से ज्यादा ऊपर रहे। रसल टू थाउजेंड में भी आपने एक परसेंट की तेजी बनते हुए देखी। बॉन्ड यील्ड अभी भी फोर पॉइंट वन परसेंट के ऊपर कायम है, बट वहां पर ज्यादा बड़ा एक्शन नहीं होते हुए देखा। जो इनका Jobs डेटा आया उसकी वजह से बाजार में थोड़ा उतार चढ़ाव आपने बनते हुए देखा। अक्टूबर में ढाई लाख से ज्यादा टू पॉइंट सिक्स लाख नई Jobs जोड़ी गई, अनुमान दो लाख का था। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि अनुमान से बहुत ज्यादा Jobs जोड़ी गई हैं। नेगेटिव है क्योंकि लग रहा था कि जॉब मार्केट जब तक कूल ऑफ नहीं होगी तब तक ये रेट हाइक का इंपैक्ट दिखेगा नहीं, तो उस पर इनिशियल रिएक्शन जरूर आपने देखा। पर उसके बाद जो बेरोजगारी के आंकड़ा है वहां से बाजार का मूड थोड़ा सुधरा। बेरोजगारी इनकी साढ़े तीन परसेंट से बढ़कर थ्री पॉइंट सेवन परसेंट पर आई, अनुमान साढ़े तीन परसेंट पर ही रहने का था। तो बेरोजगारी में आपने हल्की बढ़त देखी है। तो पहला आप एक रियल संकेत देख सकते हैं कि फाइनली जो रेट हाइक्स हो रही हैं उसका इकोनॉमी पर असर आ रहा है। Jobs अभी भी जुड़ रही हैं बट ओवरऑल unemployment में, बेरोजगारी में आपने हल्की बढ़त देखी है। तो बाजार ने इसको एक पॉजिटिव साइन लिया और फिर आपने देखा कि एंड में एक अच्छी रैली रही जिसकी वजह से डाउ चार सौ अंक ऊपर बंद होते दिखा। बट अदरवाइज पिछला हफ्ता हमने देखा काफी ब्रूटल रहा अमेरिकी बाजारों के लिए। चार हफ्तों की जो साप्ताहिक बढ़त का ट्रेंड था उस पर ब्रेक लगते हुए दिखा। डाउ तो रिबाउंड के बाद एक परसेंट ही नीचे बंद हुआ on a weekly basis, but S and P 500 ढाई परसेंट नीचे था, वहीं NASDAQ साढ़े चार परसेंट नीचे था और रसल 2000 भी आपने दो परसेंट नीचे ही देखा। तो ओवरऑल बेसिस पर चार हफ्तों की साप्ताहिक बढ़त के ट्रेंड पर आपने ब्रेक लगते हुए जरूर देखा, बट ओवरऑल फ्राइडे का सेशन फिर भी बाजार के लिए थोड़ा ठीक रहा। यूरोप में देखिए दो से ढाई परसेंट की तेजी थी, तो वहां पर भी बड़ा एक्शन आपने होते देखा। कमोडिटीज पर आते हैं तो फ्राइडे को बहुत ही बड़ा उछाल देखा क्योंकि Jobs डेटा के बाद Dollar Index नीचे गया, जिसकी वजह से कमोडिटीज में बड़ी छलांग लगी। अब Dollar Index वापस 111 पर आ गया, तो थोड़ा ऊपरी स्तरों से कमोडिटीज पर आप जरूर दबाव देख रहे हैं। 97 पर है कच्चा तेल इस समय। नेचुरल गैस पर रखिए नजर, सात डॉलर पर आ गई है, एक महीने की ऊंचाई पर आपको नेचुरल गैस के दाम इस समय दिख रहे हैं। वहीं आप नजर रखिए जहां तक सोने का सवाल है, वीकली बेसिस पर सवा दो परसेंट ऊपर सोना था, बट आपने एक ही दिन फ्राइडे को पैंतालीस डॉलर का इंट्राडे उछाल सोने में आते हुए देखा, जो कि ढाई साल में सबसे बड़ा जंप था ऑन अ परसेंटेज बेसिस अगर आप इंट्राडे की बात करें। वहां से अब थोड़ा दबाव आपको ऊपरी स्तरों से दिख रहा है। बेस मेटल्स में भी बड़ी तेजी आपने फ्राइडे के दिन देखी थी, तो ओवरऑल कमोडिटीज में थोड़ा बाउंस बैक आया था, आज सुबह थोड़े सुस्त दिख रहे हैं। और इस हफ्ते की बात करें तो अगेन डेटा के लिहाज से इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि कल यूएस में मिड टर्म इलेक्शंस हैं, वो एक सेंटिमेंट पर इफेक्ट कर सकते हैं। यूएस का इन्फ्लेशन और कंज्यूमर सेंटिमेंट डेटा आएगा, चीन का इन्फ्लेशन डेटा आएगा और यूके के क्यू थ्री जीडीपी डेटा भी आने वाले हैं, तो अर्निंग्स तो चल ही रही हैं, तो काफी इंपॉर्टेंट डेटा लिहाज के वीक है। बट हाँ, एक पहला संकेत आया है कि रेट हाइक्स का कुछ इंपैक्ट इकोनॉमी पर हो रहा है। देखते हैं बाजार इसको कैसे पचाते हैं।
ओके, चलिए, तो बहुत सारे ऐसे डेटा हैं और बहुत सारे ट्रिगर्स हैं जिस पर हम देख रहे हैं Global Market पर, चाहे वो इक्विटी या कमोडिटी स्पेस हो, रिएक्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। शुक्रिया दीप, वो पूरी डिटेल्स दर्शकों के साथ।